ABPS NEWS.
नमस्कार, एबीपीएस के खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आपका स्वागत है और आप हैं रश्मि के साथ। आज हमारे बीच मौजूद है बीजेपी के विधायक चौधरी उदयभान सिंह जी, जो कि इक्यानवे विधानसभा फतेहपुर सीकरी आगरा से हैं। आज हम इनसे बात करेंगे कुछ गांव की समस्याओं के बारे में। तो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में।
नमस्कार।
आ, तो विधायक जी, आ, हम आपसे बात करेंगे गांव में होने वाली समस्याओं के बारे में।
गांव में ख़ास तौर से वर्तमान परिस्थितियों में जल की समस्या बहुत ज़्यादा है। जल है, शिक्षा है, चिकित्सा है, सुरक्षा है और भ्रष्टाचार और बेईमानी से व्याप्त जो माहौल बना है देहात में, वो बहुत ज़्यादा विचारणीय है। एक समय ऐसा था जहां गांव सुख का सागर था। आज गांव में अनेक समस्याओं का भंडार है।
तो विधायक जी, आपको क्या लगता है अभी गांव की स्थिति क्या है और आपकी सरकार गांव में जो समस्याएं हैं उसे दूर करने के लिए क्या कदम उठा रही है?
मेरी सरकार भारतीय जनता पार्टी ने गांव के अनेक समस्याओं को सुधारने का संकल्प लिया है। केवल संकल्प नहीं, साकार स्वरूप देने का भी सफल प्रयास किया है। लेकिन अभी समय अल्पकालीन है, एक वर्ष हुआ है। हम आगे की ओर बढ़े हैं, निरंतर प्रयास कर रहे हैं और जो गांव की छोटी-छोटी समस्याएं हैं उनको गांव के आधार पर, लोकतंत्र के आधार पर स्थानीय लोगों को जोड़ करके उसकी समस्याओं के समाधान के लिए हम लड़ रहे हैं। ग्राम पंचायत के स्वरूप को हमने सुदृढ़ करने का कोशिश की है। गांव के संभ्रांत व्यक्तियों को साथ में हमने जोड़ा है और कोशिश कर रहे हैं गांव की छोटी-छोटी समस्या जो स्थानीय आधार पर दूर हो सकती हैं उनको स्थानीय स्वरूप देकर के स्थानीय समस-, समाधान को सुदृढ़ करने का प्रयास हमने किया है।
अ, तो विधायक जी, गांव में जो अभी अ, समस्या चल रही है, जो सबसे बड़ी समस्या मानी जा रही है शिक्षा को लेकर, इसके लिए आपकी सरकार क्या कदम उठा रही है?
देखिए, मैं अपनी विधानसभा की बात करना चाहता हूं। मेरे यहाँ तो जल की समस्या सबसे ज़्यादा है। शिक्षा की समस्या अपनी जगह हो सकती है, वो तो निरंतर कोशिश हो रही है, गली गली मोहल्ले मोहल्ले में स्कूल खुल रहे हैं। सरकारी स्कूल में कहीं पिछली सरकारों के अव्यवस्थित और अनियमित और अनैतिक विचारों के कारण वो शिक्षा पिछड़ी थी, लेकिन अब निरंतर शिक्षा में सुधार हो रहा है। लेकिन यदि हम प्राइवेट सेक्टर में जाएं तो कोई गांव ऐसा नहीं है जिस गांव में प्राइवेट सेक्टर में कहीं एक या दो स्कूल न खोले हों। शिक्षा आगे बढ़ रही है। शिक्षा का स्वरूप उतना नहीं बढ़ रहा वो जितना चाहिए, लेकिन जो समस्या है वो जल की समस्या है। मैं अपनी फतेहपुर सीकरी की बात कहना चाहूँगा और जन जन तक पहुंचाना भी चाहूँगा कि अकबर बादशाह ने राजधानी फतेहपुर सीकरी को बनाने का सोचा था। अकबर बादशाह की औलाद नहीं थी, औलाद मांगने के लिए शेख सलीम चिश्ती की दरगाह पे गया था, नंगे पैर गया था, लौटा, राजधानी नहीं बना सका। कारण उसके लिए पानी नहीं था। पानी अकबर बादशाह के ज़माने में भी नहीं था, 500 वर्ष भी नहीं था, और आजकल बहुत ज़्यादा समस्या है। नीचे पहाड़ी क्षेत्र है, पहाड़ है ज़मीन के अंदर, ज़मीन के अंदर पानी नहीं, ज़मीन के ऊपर पानी नहीं, नदी में पानी नहीं, तालाबों में पानी नहीं, पोखरों में पानी नहीं, पानी पीने का नहीं, नहाने धोने का नहीं, कृषि क्षेत्र के लिए नहीं, पानी की बहुत बड़ी समस्या है।
तो इस समस्या को दूर करने के लिए आपने क्या कदम उठाया है?
देखिए, मेरा प्रयास निरंतर, एक लंबी बातचीत हो जाएगी, लेकिन मैंने फिर से कहना, जब जमीन के अंदर पानी नहीं है, आकाश में पानी नहीं है, वायुमंडल प्रदूषित हो रहा है, मौसम का मिजाज बदल रहा है, तालाब और पोखरे जहां प्राकृतिक रूप से पानी का स्टोर होता था उस पर निरंतर अतिक्रमण हो रहा है, पोखरें दम तोड़ रही हैं, पानी आएगा कहां से? लेकिन पानी कोई ऐसी चीज नहीं है जो सरकार बना दे, मैं बना दूं। वो तो प्राकृतिक वायुमंडल को परिवर्तित करके, एक एक बूंद को बचा करके व्यक्तियों के जीवन में सोचने की प्रक्रिया, नियमित जीवन जीने के जो आयाम है उनमें परिवर्तन करके इस पानी की समस्या को समाधान किया जा सकता है। मैं तो अनेक प्रयास कर रहा हूं, जैसे मैंने अभी चंबल नदी से पानी की मांग की है, लेकिन चंबल नदी का पानी सरकार दे देगी, चंबल नदी से पानी मिला देगी, लेकिन चंबल नदी में पानी कहां से आएगा? चंबल नदी में भी पानी नहीं है, यमुना में पानी नहीं, गंगा में पानी नहीं, आसमान में पानी नहीं, धरती के नीचे पानी नहीं, बरसात में पानी नहीं। अब जब पानी है ही नहीं, पानी बनेगा कैसे? जिन कारणों से पानी बनता है, पांच तत्वों में नियमित अनुशासन रहे, जिनसे दुनिया बनी है, वह अनुशासन टूट रहा है। अनुशासन टूट रहा है पिछली सरकारों के काम करने के तरीकों से। उन्होंने व्यक्ति के नैतिक जीवन को नैतिकता से न जोड़ करके भौतिकता से जो जोड़ दिया, उसका प्रारूप है कि अब पानी नहीं है। लेकिन हमने आशा नहीं तोड़ी है, हम निरंतर प्रयासरत हैं और निरंतर आगे बढ़ रहे हैं, पानी की समस्या से जूझ रहे हैं। शिक्षा भी अपनी समस्या है।
चिकित्सा भी अपनी समस्या है, गांव में अस्पताल नहीं है, गांव-गांव में चिकित्सा से जुड़े हुए एजेंटों ने जन्म ले लिया है, वो वहां से लेकर के सरकारी अस्पतालों में न लेकर के नर्सिंग होम में भर्ती करते हैं। सरकारी अस्पतालों में भी नैतिकता का अभाव आ गया, चिकित्सक कम से कम काम करते हैं। ये तमाम जुड़ी हुई बातें, उसके पीछे पिछली सरकारों के जो काम करने के तरीके थे, जिसनों, जिसने पिछली सरकारों ने नैतिक जीवन से व्यक्ति को हटा करके भौतिक जीवन से व्यक्ति को जोड़ दिया, यह उसका कारण है।
अ, लेकिन जो आपकी सरकार है अभी इस समस्याओं को दूर करने के लिए कुछ तो खास कदम उठाने के बारे में सोचा होगा।
देखिए, योगी और मोदी ये दोनों नैतिक जीवन से जुड़े हुए हैं। इनका आधार, इनका धरातल नैतिकता है और नैतिकता के आधार पर ही शासन और प्रशासन को खड़े करने की कोशिश कर रहे हैं। दुनिया से आगे बढ़ रहे हैं, जनता के बीच में, नागरिकों के बीच में, मतदाताओं के बीच में, जनता के बीच में विश्वास पैदा किया जा रहा है कि सरकार जो भी करेगी जनहित में करेगी, जो भी कर रही है जनहित में कर रही है। न योगी का कोई व्यक्तिगत एजेंडा है, न मोदी का कोई व्यक्तिगत एजेंडा है। उनका जीवन जनता के लिए समर्पित है, राष्ट्र के लिए समर्पित है, देश की जनता के लिए समर्पित है, देश के मतदाताओं के समर्प, के लिए समर्पित है। जब शासक का जीवन जनता के लिए समर्पित होता है, राष्ट्र को राष्ट्र देव, देव की सोचने की भूमिका में जब होता है तो उत्थान होता है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी का शासनकाल सबसे अच्छा उत्कृष्ट शासन साबित होगा।
अ, जी हाँ विधायक जी, अगर अब मैं बात करूं कि गांव में जो शौच की, अ, अ, शौच की जो, अ, सुविधा, अ, प्रदान कराई जा रही है, ऐसा कहना है कि पहले तो जो ये, अ, पैसे आते थे वो प्रधान के पास आते थे और वो, अ, ये सारी सुविधाएं उपलब्ध कराते थे, लेकिन अब ये डायरेक्ट उनके अकाउंट में पैसे आ रहे हैं जिनके घर शौच बनवाया जा रहा है, फिर भी प्रधानों को, अ, प्रधानों पर एफआईआर किया जा रहा है, इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, आपने बहुत अच्छी बात कही। शौच से जुड़ी हुई समस्या अपने आप में भयंकर थी। भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में इस पर सफल और बहुत सच्चा और जुड़ा हुआ इस पर हमने प्रयास करना प्रारंभ किया है। जहां तक एफआईआर की बात है, मैं समझता हूं उसमें कमी आ रही है। व्यक्ति अब सोच रहा है कि सरकारी पैसे का सदुपयोग करना चाहिए और सरकार भी इस प्रकार की योजना ले रही है कि जो लाभार्थी है, लाभार्थी के सीधे-सीधे जेब में लाभ जाए, बीच में लाभ अटक न जाए, कहीं भटक न जाए, कहीं टेढ़ा मेढ़ा ना हो जाए, जो भी जनता को लाभ मिल रहा है वो लाभार्थी की जेब में जाए, लाभ उसको मिले जिसको लाभ की आवश्यकता है, बीच के व्यक्ति को लाभ में बांट बंदर बांट ना हो सके, ये हमारा निरंतर प्रयास चल रहा है, उसमें सफल हो रहे हैं।
तो फिर क्यों प्रधान पर एफआईआर किया जा रहा है?
देखिए, प्रधान पर एफआईआर करना है और कर, कराई जा रही, ऐसा नहीं है। जहां पर लिप्त है, जहां पर अनुशासन, वित्तीय अनुशासन को जानबूझ के तोड़ा गया है, वित्तीय अनुशासन को मोड़ा गया है, वित्तीय अनुशासन को कहीं ना कहीं दाएं बाएं किया गया है, जहां दोषी तो दोषी आदमी पर कार्रवाई होनी चाहिए। कोई ये थोड़ी कि प्रधानों पर कार्रवाई हो रही है। हमारा कोई इरादा है कि हम प्रधान, ग्राम प्रधान हमारा नहीं है क्या? ग्राम प्रधान के कारण हम नहीं आए हैं क्या? ग्राम प्रधान के मतदाता में जान नहीं है क्या? ग्राम प्रधान ने हमारे साथ, ग्राम प्रधान कंधे से कंधा खड़ा होकर के खड़ा नहीं हो रहा है क्या? ग्राम प्रधान हमारा है, ग्राम प्रधान मेरा है, लोकतंत्र का मजबूत स्तंभ है। हम जानबूझ के उसे परेशान थोड़ी कर रहे हैं, ना हमारा इरादा है, ना हम कर रहे हैं उसे परेशान।
जी हाँ विधायक जी, अगर अब मैं बात करूं कि जो रोजगार के बारे में, तो अभी आपके गांव में जितनी भी बेरोजगारी अभी भी बहुत भरी पड़ी है और जितने भी युवा पीढ़ी हैं वो पलायन कर रहे हैं और जो शिक्षित हैं वो भी घर में बैठे हुए हैं, उन्हें रोजगार नहीं है, तो रोजगार के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
रोजगार, आज जो बेरोजगार है उसी की तो जिक्र हम कर रहे हैं, उसी के लिए तो हम कह रहे हैं कि जो कौशल की जो अनुभूति है, दस्तकारी जो गांव से हाथ से छूटी है, बढ़ई ने बढ़ई का काम करना बंद कर दिया, नाई ने नाई का काम करना बंद कर दिया, धोबी ने धोबी का काम बंद कर, हर आदमी दस्तकार था इस देश का, वो दस्तकारी व्यक्ति के हाथ से छूट रही है। अब हर बेटा, हर गांव का नौजवान कहीं ना कहीं दस्तकारी में जाए और वो अपने पैरों पर खड़ा हो और उसकी अनुभूति रोजगार से जुड़ी हुई हो, उसका इरादा रोजगार से जुड़ा हुआ हो, कमा करके खाने का इरादा हो, इस पर ये सरकार काम कर रही है।
जी हाँ विधायक जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ विधायक, बीजेपी के विधायक चौधरी उदयभान सिंह जी। तो इन्होंने बहुत अच्छे से, बहुत ही कम शब्दों में बताया हमें आखिर क्या है समस्याएं, क्यों जूझ रहे हैं आखिर गांव वाले, और इसको इन्होंने दूर करने की भी बात करी है, अपने इस खास समय दी है जिसमें उसने, तो इसके लिए मैं इनका बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहूँगी। आज के लिए बस इतना ही। रश्मि को दीजिए इजाज़त। ABPS NEWS लखनऊ।